हेलो फ्रेंड्स मैं शिखा आप सभी का अपने यूट्यूट पेनल पर स्वागत करती हूँ आज हम जीड़ा राइस बनाएंगे आईए बनाना शुरूर करते हैं सबसे पहले कोकर में तीन चमज खी लेंगे अब उसमें दो चमजीरा अगर आपके पास यह ना हो तो आप लॉंग भी डाल सकते हैं साथ स्याट काली मिट्च दो तेज परता डाल कर मिला लेंगे अब इसमें देड़ कप चावल जिसे हमने पहले ही पानी से धोल लिया था डाल कर अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें स्वादनों सार नमक डालेंगे अब इसमें जितनी क्वेंडिटी में चावल लिया है उतनी ही क्वेंडिटी में पानी डालेंगे और अच्छे से मिला का कुकर को बंद कर देंगे और लो फ्लेम पर एक सीटी आने तक का इन्थिजार करेंगे एक सीटी आ चुकी है चलिए पुकर को खोल के देखते हैं कुश्बू तो बहुत अच्छी आ रही है चलिए अब इसे एक बार चला लेते हैं अब सर्विंग के लिए एक बाउल लेंगे और उसे उपर तक चावल से भर देंगे अब प्लेट से इस तरी किसे ढख कर टैप करकर चावल को प्लेट में निकाल लेंगे अब इसे धनिय के पत्ते से गानिश कर लेंगे जीरा राइस बनकर तयार हैं आप इसे कम टाइम में इजिली रेडी कर सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आयो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राब करना नाम भूले